Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में, जहां पे 21.45 के आसपास की क्लोजिंग देखने को मिल रही है। कल के मुकाबले 2% अप काम करते हुए नजर आ रहा है इंडिया विक्स। Nifty के अंदर में 18 पॉइंट्स का गेन है, लेकिन bank Nifty में 168 पॉइंट का फॉल देखने को क्लियर कट मिल रहा है। दिन के दौरान Nifty ने भी लगभग 15,700 के आसपास का लेवल टच किया था और वहां से रिकवर करके क्लोजिंग हायर लेवल पे जाके 15,850 पे होते हुए नजर आया। इनफैक्ट अगर ऐसा बोले सो कल की जो क्लोजिंग हुई थी उसके करीब जाके क्लोजिंग दी हुई है और 15,850 के ऊपर की क्लोजिंग देना अपने आप में एक ऐसा बोल सकते हैं कि इंटरनल या ऐसा बोले कि इंडियन मार्केट के अंदर में जो स्ट्रॉन्ग थोड़ा सा मूवमेंट आता हुआ दिख रहा है उस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है। 15,850 पे दो दिन कंटिन्यूसली क्लोजिंग देने का मतलब क्या है? कहीं ना कहीं 15,925 जो एक दिन पहले हाई बना था उसके ऊपर जाने की तैयारी हो सकती है Nifty की तरफ से। थोड़ा सपोर्ट चाहिए bank Nifty से जो 33,642 के आसपास में काम कर रहा है। Nifty future, bank Nifty future दोनों ही प्रीमियम में काम कर रहे हैं। सिंस दो दिन बाद एक्सपायरी है तो डेफिनेटली एट पार आते हुए नजर आ रहे होंगे। हमने कौन सा ट्रेड इनिशिएट किया था? आ, हमने 15,800 का कॉल ऑप्शन बाय किया था। कितने में बाय किया था 15,800 कॉल ऑप्शन? लगभग 85 से 88 रुपीज़ के बीच में हमने बाय किया हुआ था इसे, एंड इसे 107 रुपीज़ में हमने स्क्वायर ऑफ कर दिया। इसमें प्रॉफिट बुक करके हम निकल गए। रीज़न क्या था? मार्केट जिस तरह से काम कर रहा था, एक एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट शायद 15,800 के ऊपर जाके क्लोज करे, ये एक्सपेक्टेशन में था। इसके लिए देखिए आप यहाँ पे पहले ही लिखा हुआ था if Nifty closes above 15,800 then it's bullish sign, and definitely अभी भी मैं उसी व्यू के साथ में हूँ कि 15,800 के ऊपर क्लोजिंग हुई है, सो आपको 15,925 के ऊपर का मूव एक बार देखने को मिल सकता है। सिर्फ ग्लोबल मार्केट थोड़ा बहुत आपको सपोर्ट करते हुए नजर आनी चाहिए। Bank Nifty सपोर्ट किया करेगा, बढ़िया है, नहीं सपोर्ट करेगा सो ऊपर से आपको फिर से यानी 15,925 930 के लेवल से फिर से एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है इन केस अगर Nifty वहां तक जाता है तो। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होते हुए नजर आ रहा है इंडियन मार्केट के लिए। पिछले दो दिन से एफआईआई की जो सेलिंग है वो लोअर साइड पे देखने को मिल रही है। 1244 करोड़ की बिकवाली एफआईआई की तरफ से, ये बड़ा फिगर नहीं है अगर आप इसे कंपेयर करेंगे 7000, 5000, 3000 से। सो एफआईआई की क्लोजिंग पे, एफआईआई की सेलिंग पे थोड़ा सा ब्रेक लगते हुए नजर आ रहा है और अगर ऐसा हुआ और एक दो दिन आपको अगर पॉजिटिव नंबर्स देखने को मिल जाते हैं तो आपको सेंसेक्स और Nifty एक लाइफ टाइम नहीं बोल सकते, लेकिन नियर टर्म के अंदर में एक हाई लगाते हुए दिखे। हो सकता है bank Nifty thirty four thousand, thirty five thousand को टच करने की कोशिश करे और Nifty आपको 16,000 के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आए, अगर आपको पॉजिटिव यहाँ से एक फिगर देखने को मिले तो। सो, कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। दो दिन के अंदर में 1244, 1250 के आसपास की बिकवाली थी। कल देखते हैं वापस 3000 पे जाते हैं या 1000 के नीचे का नंबर आता है। अगर आया तो that will be a bullish sign from the FII side. Nifty की बात करते हैं, कल की फॉल के बाद में आज इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास में रुकता हुआ ना, ओपनिंग बोले ओपनिंग उसके आसपास में होती हुई नजर आई है 15,750 के आसपास में, थोड़ा सा डीप 15,710 के आसपास का लो बनाया और वहां से रिकवर किया है। Nifty ने जो दिन के दौरान हाई बनाया था that was 15,897, लेकिन जो क्लोजिंग हुई 15,850, तो ऐसा बोल सकते हैं कि ऊपर की तरफ में जाके क्लोज किया हुआ है। ये एक पॉजिटिव साइन माना जाना चाहिए। दो, Nifty ने लोअर लो लोअर हाई बनाया हुआ है, लेकिन इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ गया, तो ये एक बुलिश साइन माना जाना चाहिए। बायर्स अभी भी इंटैक्ट है, बायर्स अभी भी पार्ट लेते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके चलते हुए ऊपर का टारगेट 15,950 से लेके 15,990 या बोल दिए 16,000 के आसपास का हो सकता है। क्या करना चाहिए? जो हाई बना था Nifty का, इनफैक्ट Nifty का जो लास्ट कैंडल के अंदर में 15 मिनट्स के अंदर में हाई बना था वो दिखा रहा है 890 के आसपास में। सो, जो हाई बना था, माफ़ करिए जो लो बना था वो था 15,710 के आसपास और 15,750 के आसपास में एक बढ़िया सपोर्ट है। क्या कर सकते हैं, इसी सपोर्ट पे एक आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। 15,750 के आसपास मिलता है तो इसका कॉल ऑप्शन ले लीजिए, 15,690 का स्टॉप लॉस लगा लीजिए एंड 15,800, 15,850 एंड 900 के लिए आप एक बार काम कर सकते हैं। इन केस अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो 16,000 के आसपास, let's say you know 15,950 से 16,000 के बीच में अगर देखने को मिला तो एक बार 16,000 का पुट ऑप्शन लेके भी काम कर लेना चाहिए। रीज़न क्या है इसके पीछे? रीज़न ये है कि फिलहाल एफआईआई अभी भी निगेटिव है, जो ऊपर के लेवल पे टिकने नहीं दे रहा है। सो, अगर कल के दिन में एफआईआई पॉजिटिव होते हुए नजर आए तो 16,070 का स्टॉप लॉस लगा लेंगे, 16,000 का पुट ऑप्शन लेंगे और नीचे की तरफ 15,900 850 के लिए एक बार काम करना बनता है Nifty के अंदर में। ये शॉर्ट पोजीशन, ये लॉन्ग पोजीशन दोनों के है। इनकेस अगर आपको गैप डाउन मिलता है तो डेफिनेटली इन पर्टिकुलर लेवल्स के आसपास में बाय करने की कोशिश करिए। रीजन क्या है इस ट्रेड का, Option Chain में क्लियर कट आपको दिखेगा। सो, अगर Option Chain पे आप नजर डालेंगे क्वाड्रेंट 1 2 1 में लगभग चार की बात करेंगे, सो 1 2 3 4 ये चारों के अंदर में आपको लगभग लगभग राइटिंग होते हुए नजर आ रही है। डीप इन द मनी देखेंगे तो आपको कॉल साइड में थोड़ी सी लॉन्ग्स बनते हुए नजर आई हुई है। Market gap down opening, then gap down opening बोलेंगे यस, नीचे की तरफ में ओपनिंग हुई थी एंड then उसके बाद में गैप डाउन तो नहीं हुआ था लेकिन नीचे ओपनिंग हुई थी, देन उसके बाद में रिकवर करता हुआ नजर आया है।
कहाँ पे पोजीशंस बनी हुए हैं वो नज़र डालिए। One lakh thirty eight thousand, sixteen thousand two hundred पे, one lakh eighty thousand, eighty two thousand, sixteen thousand three hundred पे, one lakh eighty seven thousand, sixteen hundred के आसपास में बनता हुआ नजर आया। सो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट का है वन लाख एटी सेवन थाउजेंड के आसपास में, जो सिक्सटीन थाउजेंड पे है। एट द सेम टाइम अगर आप नज़र डालेंगे one lakh forty six thousand lot का ओपन इंटरेस्ट 15,500 पे है, 15,700 पे लगभग one lakh twenty thousand and one lakh sixteen thousand का 15,800 पे ओपन इंटरेस्ट है। क्लियर कट इंडिकेशन है, अगर डिप देखने को मिला तो 15,800, 700 will act as a support, clear cut देखने को मिल रहा है। एंड अगर ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आ रहा है तो फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड आपको एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, जिसके लिए हमने शॉर्ट पोजीशन की बात की हुई है। एक इंटरेस्टिंग पोजीशन जो बनी हुई है वो 15,800 पे one lakh ten thousand, one lakh sixteen thousand के आसपास दोनों तरफ में ओपनिंग है, दोनों तरफ में आपको ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। इनकेस अगर आप 100 पॉइंट अप जाते हैं, लेट्स से 15,900 के ऊपर टिक जाते हैं तो शॉर्ट कवरिंग आएगी। कल बुधवार का दिन है तो हल्का फुल्का शॉर्ट कवरिंग आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इनकेस अगर 15,800 के नीचे जाते हैं तो आपको थोड़ी बहुत यहाँ से लॉन्ग अनवाइंडिंग होते हुए या ऐसा बोलिए कि 15,700 की तरफ जाते हुए भी Nifty नज़र आ सकता है। सो बी कॉशियस, जो रेंज है वो 15,700 से 15,900 के बीच की है। थोड़ा सा पॉइंट ऐड करें तो 950 बोल सकते हैं, और अगर इन रेंज को तोड़ता है तो 15,500, 16,000 का लेवल आपको देखने को Nifty में मिल सकता है एक दो दिन के अंदर में। Bank Nifty पर नजर डालिए, मॉर्निंग में Bank Nifty अपने गेंस, गेंस नहीं बोलेंगे, जो फॉल हुआ था वो फॉल को इतना नहीं बढ़ा रहा था, कहीं ना कहीं सस्टेन कर रहा था, लेकिन उसके बाद में Nifty ने कहीं ना कहीं लीडरशिप ली। इसके लिए आप जब कैंडल पे नज़र डालेंगे तो Nifty का कैंडल Bank Nifty के कैंडल से बढ़िया नज़र आ रहा है। क्लोजिंग 33,700 के नीचे हुई है, लेकिन बढ़िया सपोर्ट अभी भी 33,150 से 33,200 के बीच में है। Candle lower low lower high बनाते हुए नजर आ रहा है। Green candle positive, lower low lower high negative pattern, important support level के नीचे क्लोज होना अगेन निगेटिव है। सो शॉर्ट टर्म के अंदर में 33,430, 33,350 पे नज़र रखा जा सकता है, लेकिन अगर आप एग्रेसिव ट्रेडर नहीं है तो आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। और वेट कहाँ तक का करना चाहिए? वेट करना चाहिए आपको 33,150 के रेंज का। इन केस अगर आपको 33,150 का रेंज मिलता है तो आप 33,200 का कॉल ऑप्शन लेके एक बार काम कर सकते हैं। स्टॉप लॉस लगा लीजिए 32,980 के आसपास में, सो लगभग 200 पॉइंट के आसपास की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। एंड ऊपर की तरफ जो टारगेट बनेगा वो 33,400, 33,600, 33,800 के आसपास का एक बार टारगेट बनता हुआ नजर आ सकता है। इन केस अगर आपको ऊपर की तरफ Bank Nifty नज़र आया तो इसे बेचना भी चाहिए आपको, और बेचना कहाँ पे आपको चाहिए, थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास में। ये पुट ले लीजिए, thirty four thousand two hundred का पुट ले लीजिए, thirty four thousand three hundred and twenty के आसपास का स्टॉप लॉस लगा लीजिए एंड नीचे की तरफ में जो टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो thirty nine thousand eight hundred के आसपास में, थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की बात कर सकते हैं एंड thirty nine thousand five hundred के लेवल के लिए एक बार काम किया जा सकता है bank Nifty के अंदर में। सो, मार्केट अगर वोलेटाइल होता है डेफिनेटली ऊपर के लेवल से एक बार सेल करने की कोशिश करिए, नीचे के लेवल से एक बार बाय करने की कोशिश करिए। बाय ऑन डिप्स और सेल ऑन राइज दोनों की तरफ के मार्केट फिलहाल नजर आ रहे हैं। Bank Nifty option chain क्या इंडिकेट कर रहा है, पोजीशन अभी भी थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास में ही बढ़िया बनी हुई है, बढ़िया डेवलप हुई है। सो थर्टी फोर थाउजेंड पे आपको अच्छा रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और अगर ये सस्टेन करता है तो थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड तक जा सकते हैं। शॉर्ट कवरिंग इतनी नहीं आएगी क्योंकि पोजीशन बहुत ज़्यादा भी नहीं बनी है, सिर्फ एक ही जगह बनी हुई है। थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे लगभग लगभग वन लाख के आसपास में हम बोल सकते हैं। नाइन्टी फाइव थाउजेंड लॉट का ओपन इंटरेस्ट है, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का, सो लगभग वन लाख के आसपास में है। कल के दिन में देखना इंपॉर्टेंट है कि कल यहाँ पे कितनी राइटिंग होती है। अगर कल thirty three thousand five hundred पे राइटिंग होते हुए नजर आई तो हम थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास बढ़ सकते हैं, और अगर थर्टी फोर थाउजेंड टूटता है तो थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड जैसा हमने डिस्कस किया था। अगर thirty four thirty three thousand five hundred टूटता है तो थर्टी थ्री थाउजेंड से thirty two thousand, thirty three thousand two hundred के बीच में एक बार सपोर्ट लेने की bank Nifty कोशिश कर सकता है। This is all about bank Nifty. Hope आपको वीडियो पसंद आया रहेगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। At the same time thank you very much for watching this video. Hope आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, साथ में प्लेटिनम मेंबरशिप का भी बेनिफिट ले रहे होंगे। होप आने वाला वीक आने वाला एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.